आज का ये दिन महत्वपून है। और परमपराओं को आधुनिक्ता से जोडती है। और चत्तर वर्ष पहले की स्वतंत्रता की भावना को पुनर जीवित करते हुए, माननिये प्रधान मंत्री ने आज तमिल नाड के आधी नमों से सेंगोल को स्विकार किया है। सेंगोल राश्टर के लिए न्याएपून और निश्पक्ष शासन का स्मरण कराता है। सेंगोल तमिल शब्द से मई से लिया गया है, जिसका अर्थ है नीती परायनता। इसके शीर्ष पर न्याए के प्रतीक पवित्र नंदी अपनी अचल द्रिष्टी में विराजित है। ये वही सेंगोल है जिसे श्री जवाहरलाल नहरू ने 14 अगस्त 1947 की रात को थिरुवा वड़तुरई आधिनम से एक अनुष्ठान के माध्यम से सुईकार किया था। उसके बाद इस पवित्र सेंगोल को यतोचित सम्मान और स्थान न मिल सका। जो मिलना चाहिए था। कहानी मुर्ती है तमिलनाड के काची पुरम की ओर जहां पूजनिय काची मठ का आसन है। 15 अगस्त 1978 मठ के 68 में प्रमुक परमपावन श्री चंद्र शेकरिंद्र सरस्वती स्वामिगर्ड जो महापेर्यवा अर्थात प्रभुद्ध जैष्ट के रूप में जाने जाते हैं। वे सेंगोल वृतांत को स्मरन करते हुए अपने अनुयाई डॉक्टर आर्शुब्रमनियम से इसका वरनन करते हैं। जिसे उन्होंने अपनी किताब में स्थान दिया है। महापेर्यवा ने बताया कि स्वतंत्रता दिवस के अफसर पर सेंगोल ने एक महत्वपून भूमिका निभाई थी। हमारे एतिहास की किताबों में यह तथ्य अवश्य होना चाहिए था। लेकिन गत कई वर्षों में कहीं भी इसका उलेख नहीं किया गया है। एक बार इस अध्भुत्सन स्मरण के सार्वजनिक होने पर थमिल मीडिया व प्रकाशनों ने इसे अपने संपादनों और वेबसाइटों में वरियता दी। माननिये प्रधान मंत्री एक परंपरा गत प्रतीक की खोज में थे। तक पस्चात सेंगोल ने उनका ध्यान आकर्शन किया। उन्होंने इसकी जाच करवाई जिसका प्रमान मीडिया विशलेशनों और पुस्तकों में मिला। आखिरकार सेंगोल की खोज पूरी हुई। यह एतिहासिक सेंगोल इलाहबाद संग्राले में मिला। ये चोला सामराज्य से चली आ रही हमारी भारतिय सब्भेतागत प्रता है। चोला सदियों तक हमारे उप महागेट के अग्रणी सामराज्यों में से एक थे। सबसे महत्वपून बात ये है कि सेंगोल के प्राप्त करता के पास न्यायपून और निश्पक्ष रूप से शासन करने का आदेश होता है। जिसे तमिल में आने ही कहा जाता है। इस विचार से माननिय प्रधानमंत्री प्रभावित हुए। उनके अनुसार जनता के लिए चुने गए लोगों को इस आदेश को कभी नहीं भूलना चाहिए। उन्होंने यह निश्चे किया कि इस अद्वितिये प्रतीक को अमरित काल के प्रतिविंब के रूप में अपनाया जाना चाहिए। ताकि राष्ट्र अनंत संभावनाओं से परिपूर्ण रहे। सेंगोल को आज सुभा संसद में उसके सुयोग्य स्थान पर स्थापित किया गया। यह सभी के लिए भारत सरकार के न्यायपूर्ण और निश्पक्ष शासन के अटूट संकल्प का स्मरण कराता है। इस दृता के साथ भारत विश्वगुरू के रूप में अपना यतोचित स्थान ग्रहन करने की योर बढ़ रहा है।